Hello everyone, welcome at my channel. Today we discuss about the exercise 4.4, sum number first. Express the following rational number as decimals. जो हमारे पास Rational number यानी जिन नंबर्स को हम p बाई Q की फॉर्म में राइट कर सकते हैं वो हमारे पास Rational number होती है। इनको हमने डेसिमल फॉर्म में राइट करना करना है। सेवन बाई फाइव। अब सबसे पहले तो हमारे पास जो डिनोमिनेटर है वो आपको बता देगा कि यहाँ से ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग। अगर डिनोमिनेटर में फाइव है और फाइव के ही फैक्टर हैं तो हमारे पास वो टर्मिनेटिंग होगा। अगर टू है या टू के ही फैक्टर हैं तो हमारे पास तब भी टर्मिनेटिंग होगा। और अगर फाइव और टू की मल्टीपल फैक्टर है तब भी हमारे पास टर्मिनेटिंग ही होगा। बाकी इसके अलावा अगर अदर नंबर डिनोमिनेटर में आता है फैक्टर फॉर्म में तो वो हमारे पास होता है नॉन टर्मिनेटिंग। तो ये डेसिमल का प्रोसेस हमारे पास फिनिश हो जाएगा। इसको सिंपली भी कर सकते हो आप, क्योंकि छोटा नंबर इजीली कर सकते हो। बाय में टेन हो तो आप डेसिमल फॉर्म में इजीली कन्वर्ट कर, तो इसलिए सबसे पहले इसको टेन की फॉर्म में कन्वर्ट कर कीजिए। फाइव टू ज़ा टेन, तो सेम नंबर नीचे मल्टीप्लाई कीजिए और सेम नंबर ऊपर मल्टीप्लाई कीजिए। सेवन टू ज़ा फोर्टीन और फाइव टू ज़ा टेन। अब देखिए हमारे पास वन जीरो है तो डेसिमल का वन प्लेस बनेगा। वन प्लेस के बाद हम डेसिमल पुट करेंगे तो वन बाई फोर ये डेसिमल फॉर्म। ये तो हमारे पास हो गया, सेम नंबर से मल्टीप्लाई करने के बाद हम डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। बी पार्ट दूसरा हम डिवीजन प्रोसेस से आपको बता रहे हैं। डिवीजन प्रोसेस से भी हम कर सकते हैं। डिवीजन प्रोसेस से तो सारा ही कर सकते हैं। इसको आप इस फॉर्म से भी कर सकते हो। ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, तो यहाँ से ट्वेंटी फाइव टेबल में फोर नंबर पर हंड्रेड, तो इसको ट्वेंटी फाइव से नीचे मल्टीप्लाई करके और ट्वेंटी फाइव से ऊपर मल्टीप्लाई करके आप कन्वर्ट कर सकते हो। या फिर आप डिवीजन का प्रोसेस होता है दूसरा तरीका, तो आप डिवीजन के प्रोसेस से कीजिए। फोर वन जा फोर, रिमेनिंग इज थ्री, सेवन नीचे लेके आएंगे, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, रिमेनिंग इज वन। अब डेसिमल यहाँ पर पुट कीजिए और डेसिमल यहाँ पुट कीजिए। अब डेसिमल के बाद अकॉर्डिंग टू नीड आप जीरो पुट कर सकते हो। जीरो नीचे लेके आएंगे, फोर टू जा एट, रिमेनिंग इज टू, फिर जीरो नीचे लेके आएंगे और फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो यहाँ से डेसिमल का प्रोसेस है जो क्या हो गया, टर्मिनेटिंग यानी ख़त्म हो गया। तो ये हमारे पास होता है terminating decimal process. C part देखिए, माइनस वन फोर्टी एट बाई में ट्वेल्व। पहले तो आप इस नंबर को रिड्यूस कर सकते हो, छोटा कर सकते हो। दोनों टू की टेबल से कटते हैं। टू की टेबल में सेवन नंबर पे और फोर नंबर पे, और टू की टेबल में हमारे पास सिक्स नंबर पर। फिर टू से आप कट कर सकते हो, टू थ्री जा और टू सेवन जा और बाई में हमारे पास थ्री। अब देखिए जो डिनोमिनेटर है रिड्यूस करने के बाद वो थ्री है, तो ये डेसिमल का प्रोसेस क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग होगा। और Rational number में नॉन टर्मिनेटिंग तो ज़रूर होता है, लेकिन रिकरिंग होता है, सेम पैटर्न होता है। अब देखिए थ्री वन जा थ्री, सेवन नीचे लेके आएंगे, थ्री टू जा सिक्स, वन। अब डेसिमल यहाँ पर लगाइए और डेसिमल यहाँ पर लगाइए, उसके बाद जीरो लगाइए।
थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर वन बचेगा, फिर आप नीचे लेकर थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर वन, यानी जो रिमाइंडर है वो रिपीट होने लग गया। दैट मीन्स जब रिमाइंडर रिपीट होने लग जाए तो दैट मीन्स जो डेसिमल का प्रोसेस भी आपका रिपीट होगा, यानी ट्वेल्व पॉइंट थ्री रिपीट है तो इसको हम बार से शो कर सकते हैं, और माइनस का रिजल्ट है तो माइनस में ही हमारा रिजल्ट आएगा। तो यहाँ से ये क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग, यानी एंडलेस रहेगा, कभी भी डेसिमल का प्रोसेस आपका एंड नहीं होगा। ये हुआ हमारा नॉन टर्मिनेटिंग। और साथ में क्या होता है, रिपीटिंग लिख सकते हो या आप रिकरिंग लिख सकते हो। ये रिकरिंग मतलब बार बार सेम पैटर्न रिपीट होना, three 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 six six या one two one two one two, जो पैटर्न सेम होता है, फुल होता है, तो वहाँ पे होता है रिकरिंग, यानी हम दोबारा से वही सेम चीज़ प्राप्त कर रहे हैं। Now D part, minus two hundred thirty five divide by sixteen. अब आप देखिए डिनोमिनेटर है हमारे पास, इनको रिड्यूस तो हम नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ फाइव है और ये सिक्स है, टू के टेबल में नहीं आते, फाइव टेबल में तो सिक्स नहीं आता, तो यहाँ से डिनोमिनेटर आपका सिक्सटीन है, यानी ये फोर मल्टीप्लाई फोर यानी टू मल्टीप्लाई टू और टू मल्टीप्लाई टू, जो फैक्टर फॉर्म है वो टू की फॉर्म में है, तो दैट मीन्स जो डेसिमल का प्रोसेस है वो हमारे पास क्या होगा, टर्मिनेटिंग होगा, एंड हो जाएगा। तो यहाँ से डिनोमिनेटर से आप क्लियर कह सकते हो कि ये टर्मिनेटिंग डेसिमल प्रोसेस है। सिक्सटीन से डिवाइड कीजिए टू हंड्रेड थर्टी फाइव को, तो यहाँ से सबसे पहले हम सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, क्योंकि सिक्सटीन टू जा थर्टी टू हो जाएगा। सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे, थर्टीन में से रिमेनिंग इज सेवन और फाइव आप नीचे लेके आएंगे। सिक्सटीन हमारे पास सिक्सटीन फाइव जा एट्टी होता है तो वो ज़्यादा हो जाएगा, सिक्सटीन फोर जा पे जाएंगे हम सिक्सटी फोर पे, रिमेनिंग इज वन और रिमेनिंग इज वन। वैसे भी डेसिमल प्रोसेस को आप चेक करते रहिए, अगर रिमाइंडर लेस बचे तभी आपका डेसिमल प्रोसेस सही जा रहा है। अब डेसिमल यहाँ पर पुट कीजिए और डेसिमल यहाँ पर पुट कीजिए। आफ्टर दिस यहाँ पे अकॉर्डिंग टू नीड आप जीरो पुट कर सकते हो। अब देखिए हम जीरो नीचे लेके आएंगे, वन हंड्रेड टेन। अब सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स होता है और सिक्सटीन सेवन जा हमारे पास ज़्यादा हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेल्व, तो यहाँ से सिक्स जा पे जाएगा नाइन्टी सिक्स, रिमेनिंग इज फोर और यहाँ से हमारे पास टेन में से वन, आप जीरो फिर नीचे लेके आएंगे। अब वन फोर्टी, अब सिक्सटीन नाइन जा वन फोर्टी फोर होता है, नाइन जा पे तो ज़्यादा हो जाएगा, तो हम किस पे जाएंगे, एट जा पे जाएंगे, one twenty eight, remaining is two, यहाँ से वन और फिर हम जीरो नीचे लेके आएंगे वन ट्वेंटी। अब सिक्सटीन सेवन जा वन हंड्रेड ट्वेल्व होता है तो वन हंड्रेड ट्वेल्व, हाँ, रिमेनिंग इज एट, फिर हम जीरो नीचे लेके आएंगे। अब एटीन, सिक्सटीन टेबल में फाइव नंबर पे आता है हमारे पास, सिक्सटीन फाइव जा एटीन। अब देखिए हमारा डेसिमल का जो प्रोसेस है वो एंड हो गया, that means terminating decimal process है हमारा ये। तो हमारे पास ये इसका टर्मिनेटिंग सॉल्यूशन है और डेसिमल वैल्यू ये है हमारे पास।
Now E part 195 divide by 15, जो हमारा ये नेगेटिव था तो रिजल्ट में हमारे पास लास्ट में नेगेटिव ही रिजल्ट आएगा। सबसे पहले तो देखो दोनों नंबर हमारे पास 5 से कट हो रहे हैं, 15 से कम्प्लीटली भी डिवाइड हो रहा है हमारे पास ये नंबर। अगर 15 से आप डिवाइड कर रहे हो 195 को, 15 वन जा 15 रिमेनिंग इज 4 और 5 नीचे लेके आ रहे हो, 15 थ्री जा 45, तो ये हमारे पास कंप्लीट प्रोसेस हो गया, यानी हमारे पास 13 is the answer. Now F part 5 by 9। अब देखिए बाय में जो डिनोमिनेटर है वो 9 है, ये 3 के फैक्टर फॉर्म है। 2 और 5 को छोड़कर अदर नंबर आता है तो वो हमारे पास क्या होता है, नॉन टर्मिनेटिंग। तो ये हमारे पास नॉन टर्मिनेटिंग वाला प्रोसेस आएगा। हमेशा डिनोमिनेटर से ही डिवाइड करते हैं, चाहे वो बिग हो या स्मॉल हो। 5 से अब देखो 9 बिग है तो नहीं जाएगा, दैट मीन्स 0। फिर डेसिमल यहाँ पर और डेसिमल यहाँ पे। डेसिमल के बाद हम अकॉर्डिंग टू नीड आप 0 पुट कर सकते हो। अब ये 50 हो गया हमारे पास। नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, रिमेनिंग इज 5। फिर हम 0 नीचे लेके आएंगे, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फिर हमारे पास 5। देखिए जो रिमाइंडर है यहाँ पे 5 था, रिमाइंडर 5, नेक्स्ट भी रिमाइंडर 5। जो रिमाइंडर का प्रोसेस हमारे पास सेम आ रहा है, दैट मीन्स जो डेसिमल का प्रोसेस है वो सेम रहेगा। 0.5555 यानी 0.5 बार आप इसको शो कर सकते हो। ये हमारे पास हो गया। साथ में क्या ये नॉन टर्मिनेटिंग है, यानी एंडलेस है प्रोसेस, और रिकरिंग भी है। रिकरिंग मीन्स यहाँ पे जो डिवीजन का जो डेसिमल का प्रोसेस है वो सेम पैटर्न पे है, सभी जगह 5 5 5 5, यानी पैटर्न उसका सेम रहेगा। Now question number second, identify the type of decimal. हमने डेसिमल्स का टाइप आइडेंटिफाई करना है। State whether it is a rational number और इरेशनल। क्या ये रैशनल है या इरेशनल है? डेसिमल के प्रोसेस के अंदर हमारे पास किस तरह का प्रोसेस है। अब देखिए यहाँ पर 18.65656565 डैश डैश है, दैट मीन्स ये नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है। और दूसरा हमारे पास जो डेसिमल का प्रोसेस है वो 6565 यानी सेम तरह से रिपीट हो रहा है। जब पैटर्न सेम हो तो यहाँ से क्या ये रिकरिंग है, यानी सेम पैटर्न ये ऑब्जर्व कर रहे हैं, कर रहे हैं हम इस पर। और क्या है, जब पैटर्न सेम हो तो वो हमारे पास क्या होती है, Rational number. डेसिमल के अंदर अगर नॉन टर्मिनेटिंग है तो पैटर्न अगर सेम है तो वो हमारे पास क्या होती है, Rational number. तो इसका आंसर इज Rational number. ये इसका डेसिमल जो इसका प्रोसेस है वो एंड हो चुका है, ये कंप्लीट है 34.19, दैट मीन्स ये टर्मिनेट हो चुका है। जो टर्मिनेट है और नेचुरली वो श्योर हमारे पास क्या होती है, Rational number होती है। तो ये हमारे पास Rational number है। और डेसिमल का प्रोसेस क्या है, टर्मिनेटिंग वाला है।
यहाँ पे देखिए सी पार्ट में seven nine zero six five, पहले तो देखिए ये नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है सी पार्ट, डेसिमल का जो टाइप है हमारे पास नॉन टर्मिनेटिंग है, और साथ में जो पैटर्न है वो, वो भी क्या है, नॉन रिकरिंग है, सेम पैटर्न नहीं है। Nine six nine zero six five one, तो यहाँ से जब नॉन टर्मिनेटिंग हो और नॉन रिकरिंग यानी पैटर्न सेम न हो तो वो हमारे पास क्या होती है, इरेशनल नंबर। डेसिमल के अंदर यही पहचान होती है कि अगर पैटर्न सेम न हो और नॉन टर्मिनेटिंग हो तो वो हमारे पास क्या होती है, इरेशनल नंबर होती है। नेक्स्ट डी पार्ट में देखिए seventy two point nine five three six three six three six three six six. आगे जो हमारे पास ये एक तो हमारे पास क्या नॉन टर्मिनेटिंग है, दूसरा हमारे पास जो टाइप है वो क्या रिकरिंग है। देखिए क्या है seventy two point nine five three six पे बार आएगा, यानी जो थ्री सिक्स है वो रिपीट हो रहा है, तो ये हमारे पास क्या है रिकरिंग है, यानी सेम पैटर्न हमारे पास रिपीट हो रहा है, तो ये हमारे पास क्या होगी Rational number. नॉन टर्मिनेटिंग हो अगर पैटर्न सेम हो तो हमारे पास क्या होती है वो Rational number होती है। नाउ ई, ये तो आपको क्लियर नजर आ रहा है कि डेसिमल का प्रोसेस हमारे पास क्या हो गया, एंड हो गया। दैट मीन्स ये प्रोसेस, ये टाइप क्या है, टर्मिनेटिंग वाला टाइप है, और हमारे पास जो टर्मिनेटिंग है वो नेचुरली श्योर है कि वो Rational number है। और यहाँ पे एफ पार्ट में देखिए, पहले तो देखिए नॉन टर्मिनेटिंग है कि ख़त्म ही नहीं हो रही हमारा प्रोसेस, और दूसरा हमारे पास ये रिकरिंग है non recurring, zero one one zero two six four five four one zero seven one, यानी जो पैटर्न है वो डिफरेंट डिफरेंट आ रहा है। यहाँ से पैटर्न, पैटर्न नहीं बन रहा कोई हमारे पास, सेम पैटर्न हो तो हमारे पास Rational number होता है, यानी रिकरिंग बोलते हैं उसको। लेकिन ये क्या है हमारे पास नॉन रिकरिंग, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग, जहाँ पैटर्न सेम ना हो तो वो हमारे पास क्या होती है, Rational number होती है। Now sum number third, express the following decimals numbers as rational number के फॉर्म में राइट करना। Rational number यानी दैट मीन्स उसको डेसिमल की फॉर्म से हटाना हमने। जीरो पॉइंट फोर सिक्स यानी हमारे पास ये फोर्टी सिक्स और डेसिमल की काउंट करेंगे प्लेस कितने हैं, वन टू, तो टू प्लेस है तो यानी टू जीरो हमारे पास बाय में हंड्रेड, तो ये हमारे पास होगी रैशनल फॉर्म में। चाहे तो हम इसको डिनोमिनेटर को रिड्यूस कर सकते हैं, लोएस्ट फॉर्म में राइट कर सकते हैं, दोनों टू के टेबल से कट होते हैं, टू थ्री जा, टू टू जा और टू थ्री जा, और यहाँ से फाइव और जीरो, तो इस तरह से हम राइट कर सकते हैं। सेम हमारे पास <clears throat> पैटर्न है, minus six hundred twenty five, decimal के प्लेस काउंट करेंगे वन टू थ्री, तो वन टू थ्री डेसिमल के जब भी डेसिमल रिमूव करोगे तो बाय में उतनी आपके पास जीरो पुट हो जाएंगी। अब इसको आप रिड्यूस कर सकते हो, छोटा कर सकते हो, लोएस्ट फॉर्म में राइट कर सकते हैं, माइनस का ही रहेगा, दोनों five, last digit is five and zero, that means दोनों नंबर हमारे पास फाइव से कट हो सकते हैं। फाइव से कट करेंगे, फाइव वन जा फाइव, यहाँ से रिमेनिंग इज वन, फाइव टू जा टेन, रिमेनिंग इज फाइव जा, और यहाँ से फाइव टू जा और जीरो जीरो। अगेन हम इसको फाइव से कट कर सकते हैं, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव ज़ा, यहाँ से फोर ज़ा और जीरो। अगेन कर सकते हैं फाइव ज़ा एंड एट ज़ा, यानी five by eight is the last answer अगर आपने रिड्यूस करना चाहिए तो। Same as C part, minus six point six six यानी हमारे पास माइनस सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सिक्स और डेसिमल के प्लेस काउंट करेंगे वन टू तो टू जीरो है, पुट करेंगे। रिड्यूस कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, टू की टेबल में थ्री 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 माइनस का है और ऐसे five zero. Next number seventy two point eight यानी सेवन हंड्रेड ट्वेंटी एट डेसिमल का वन प्लेस है तो वन जीरो पुट करेंगे। इसको हम रिड्यूस कर सकते हैं, last digit is zero and eight, that means two की टेबल से आप कट कर सकते हो इसको। टू थ्री जा सिक्स, फिर सिक्स जा ट्वेल्व और फोर जा और बाई में five. Next number fourteen point three fifty eight, three five eight, fourteen point three five eight यानी हमारे पास fourteen thousand three hundred fifty eight decimal के प्लेस काउंट करके one two three one two three और इसको आप रिड्यूस कर सकते हो, टू के टेबल से कट करके छोटा कर सकते हैं इसको। Now last sum, write three example of irrational number. Irrational number के नंबर, अब इरेशनल नंबर में जो नंबर हम पी बाई क्यू की फॉर्म में राइट ही नहीं कर सकते, जैसे हमारे पास जो रूट के अंदर है root two, root three, root five, root seven, जिनके परफेक्ट स्क्वायर रूट नहीं बना सकते हो सभी की सभी हमारे पास क्या होती है, इरेशनल नंबर होती है। और डेसिमल के अंदर जो नॉन टर्मिनेटिंग हो, जैसे one two three, one two three four या one two three four five, जो पैटर्न चेंज कर दे तो वो हमारे पास क्या होती है, ये भी हमारे इरेशनल नंबर होती हैं, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग, जो हमारे पास सेम पैटर्न न बनाए, पैटर्न चेंज हो जाए। तो ये हमारे पास रूट के अंदर जिनके परफेक्ट स्क्वायर रूट नहीं बनते वो हमारे पास क्या होती है, सभी की सभी रैशनल इरेशनल नंबर होती हैं, इरेशनल। और जो डेसिमल में नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग वो भी हमारे पास क्या होती हैं, इरेशनल नंबर। और पाई, पाई भी आपके पास क्या होती है, इरेशनल नंबर, क्योंकि ट्वेंटी टू बाई सेवन इसकी वैल्यू होती है और जिसको ट्वेंटी टू को हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो हमारा इसमें भी नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग पैटर्न आएगा, तो इसलिए पाई भी हमारे पास क्या है, एक इरेशनल नंबर है। तो आप कोई भी एग्जाम्पल दे सकते हो, point four five, one two four five या one two three four five, कुछ भी राइट कर सकते हो। तो यहाँ से हमारे पास ये सभी के सभी एग्जाम्पल क्या है, इरेशनल नंबर के हैं।